जावना उलेके आए ने ओ इस मंच तो उन सांजा करनेंगे मैं बेंति करनें देश्दे परदान मंत्री शरी नरेंदर भोदी जीनूं किरुप्या करके ओ संगताँनों संबोदद करनें संगताँनों बेंति करनें संगा जी मैं फेर कमा गुरुते एक बहादर साब जीदी किर्पा ए अलाही बाणी ए मेरे मालक वल्लों पढ़ाया क्या ऐसा अद्बुन जारा दुनिया अचनी देखन दुवारा मिलना परदान मंत्री जीत वड़ना गल करन जारे जिकारे दिरूपंदल स्वागत करे हो जे बोले सोन्य साथ स्वियका वाहे गुरुजी का खाल्सा वाहे गुरुजी की फत्र मन्चस्त सभी महानुभाव इस कारकम्य उपस्तित सभी देवियों और सज्जनों और वर्चुली दुनिया भर से जुड़े हुए सभी महानुभाव गुरुतेक बहदूर साब के चार सोवे प्रकाश प्रवकों समर्पित इस भव्य आयोजन में मैं आप सभी का रदय से स्वागत करता हूँ अभी शबत किर्दन सुनकर जो शांती मिली वो शब्दों में अभिव्यक्त करना मुश्किल है आज मुझे गुरु को समर्पित समारक डाक्टिकीट और सिक्के के विमोचन का भी सोभागी मिला है मैं इसे हमारे गुरुओं की विशेश कुरुपा मानता हूँ इसके पहले दोहजार उन्नीस में हमें गुरु नानक देव जी का पांसो पचासवा प्रकाशपर्व और दोहजार सत्रा में गुरु गोविन सीन्जी का तिनसो पचासवा प्रकाशपर्व मनाने का भी सवभागी मिला था मुझे खुशी है कि आज हमारा देश पूरी निश्चा के साथ हमारे गुरुओं के आदर्शों पर आगे बढ़ रहा है मैं इस पुण्य अउसर पर सभी दस गुरुओं के चरणों में आदर पुर्वक नमन करता हूँ आप सभी को सभी देश वासियों को और पुरी दुनिया में गुरुवानी में आस्ता रखने वाले सभी लोगों को मैं प्रकाश पर्वकी हारदिक बढ़ाई देता हूँ साथियों यह लाल खिला कितने ही एहम कालखंडों का साक्षी रहा है इस किले ने गुरुतेक बहदुर साथ की शहादत को भी देखा है और देश के लिए मर मिटने वाले लोगों के हौशले को भी पर्खा है आजहादी के बाद के 75 वर्षों में भारत के कितने ही सपनों की गुंच यहां से प्रतिद्वनीद हुई है इसलिए आजहादी के अमरित महुत्सव के दोरान लाल किले पर हो रहा ये आयोजन बहुत विशेश हो गया है साथियों हमाज जहां है अपने लाखों करोडों स्वाधिनता सेनानियों के इत्याग और बलिदान के कारण है आजाद हिंदुस्तान अपने फैसले खुद करने वाला हिंदुस्तान लोक्तांत्रिक हिंदुस्तान दुनिया में परोपकार का संदेश पहस्चाने वाला हिंदुस्तान ऐसे हिंदुस्तान के सपने को पूरा होते देखने के लिए कोटी-कोटी लोगों ने खुद को खपा दिया इभारत भूमी सिर्फ एक देश नहीं है बलकि हमारी महान विरासत है महान परंपरा है इसे हमारे रुशियों मुनियों गुरुओं ने सेंकडों हजारों सालों की तपस्या से सीचा है उसके विचारों से सम्रिद्ध किया है इसी परंपरा के सम्मान के लिए उसकी पहचान की रच्छा के लिए दसों गुरुओं ने अपना जीवन समर्पित कर दिया था इसलिए साथियों सेंकडों काल की गुलामी से मुक्ति को भारत की आजहादी को भारत की आध्यात्मी को और सांसकुर्दिक यात्रा से अलग करके नहीं देखा जा सकता इसलिए आजदेश आजहादी के अमुरित महोत्सव को और गुरुतेक बहदुर्द साथ के चारसों में प्रकाश परव को एक साथ मना रहा है एक जैसे संकल्पों के साथ मना रहा है साथियों हमारे गुरुओं ने हमेशा ज्यान और अध्यात्म के साथ ही समाज और संस्कृति की जिम्मेदारी उठाई उन्होंने शक्ति को सिवा का माध्यम बनाया जब गुरुतेक बहदुर्द साथ का जन्म हुआ था तो गुरुद पिता ने कहां था दिन रक्ष संकट हरन दिन रक्ष संकट हरन यानि ये बालक एक महान आत्मा है ये दिन दुख्यों की रक्षा करने वाला संकट को हरने वाला है इसलिए स्री हर्गोविन साम ने उनका नाम त्याग मल रखा यही त्याग गुरुतेक बहदूर साम ने अपने जीवन में चरितार्त भी करके दिखाया गुरु गोविन सीजे ने तो उनके बारे में लिखा है तेक बहदूर सिमर्ये घर नव निधी आवे धाई सब थाई होई सहाई अर्थात गुरुतेक बहदूर जी के सुमरें से ही सभी सिद्या अपने आप प्रगड होने लगती है गुरुतेक बहदूर जी का ऐसा अध्वूत आध्यात्मिक व्यक्तित्व था वो ऐसी विलक्षन प्रतिभागे दनी थे साथियों यहां लाल किले के पास यही पर गुरुतेक बहदूर जी के अमर बलिदान का प्रतिख गुर्दवारा सिश्गन साहब भी है यह पवित्र गुर्दवारा हमें याद दिलाता है कि हमारी महान संस्कृति की रक्षा के लिए गुरुतेक बहदूर जी का बरिदान कितना बड़ा था उस समय देश में मजहभी कट्रता की आंधी आई थी धर्म को दर्शन, विज्ञान और आत्मसोद का विशे मानने वाले हमारे हिंदुस्तान के सामने ऐसे लोग थे जिन्होंने धर्म के नाम पर हिंसा और अत्याचार की पराकाष्ठा कर दी थी उस समय भारत को अपनी पहचान बचाने के लिए एक बड़ी उमीद गुरुतेक बहदूर साब के रुप में दिखी थी आउरंग जेब की आतताई सोच के सामने उस समय गुरुतेक बहदूर जी हिंदधी चाधर मनकर एक चट्चान मनकर खड़े हो गए थे इत्याद गवा है कि वर्तमान समय गवा है और ये लाल कीला भी गवा है कि आउरंग जेब और उसके जैसे अत्याचारियों ने बले ही अनेकों सीरों को धड़ से अलग करा लेकिन हमारी आस्ता को वो हमें हमसे अलग नहीं कर सका गुर्तेक बहदूर जी के परिदान ने भारत की अनेकों पीडियों को अपनी संस्कृती की मर्यादा की रक्षा के लिए उसके मान सम्मान के लिए जीने और मर मिट जाने की प्रेरणा दिया बड़ी बड़ी सत्ताएं मिट गई बड़े बड़े तुफान चान्थ हो गए लेकिन भारत आज भी अमर खड़ा है भारत आगे बढ़ रहा है आज एक बार फिर दुनिया भारत की तरफ देख रही है मानवता के मार्क पर पत्व प्रदर्शन की उमीद कर रही है गुरुतेक बहदुर जी का आशिरवात हम नए भारत के अभा मंडल में हर और मैसूस कर सकते हैं भाई और बैनों हमारे यहां हर कालखंड में जब जब नई चुनवतिया खड़ी होती है तो कोई न कोई महान आत्मा इस पुरातन देश को नए रास्ते दिखा कर दिशा देती है भारत का हर छेतर हर कोना हमारे गुरुवां के प्रभाव और ज्ञान से रोशन रहा है गुरुनानक देवजी ने पूरे देश को एक सुत्र में पिरोया गुरु तेक में हदूर जी के निवाई हर तरफ हुए पटना में पटना साहिब और दिलनी में रकाम गज़ साहिब हमें हर जगया गुरुओं के ज्ञान और आसिदवाद के रुपे एक भारत के दर्शन होते हैं भाई और भेनों मैं अपनी सरकार का सौभाग्य मानता हूँ कि उसे गुरुओं की सेवा के लिए इतना कुछ करने का अउसर मिल रहा है पिछले वर्ष ही हमारी सरकार ने सहिब जादों के महान बलिदान की स्मृति में 26 दिसम्बर को वीर बाल दिवस मनाने का निरने किया है सिक परंपरा के तिर्थों को जोडने के लिए भी हमारी सरकार निरनतर प्रयास कर रही है जिस करतारपुर साप करिडोर की दसकों से प्रतिक्षा की जा रही थी उसका निर्मान करके हमारी सरकार ने गुरु सेवा के लिए अपनी प्रतिवद्दता दिखाई है हमारी सरकार ने पट्ला साहब समीत गुरु गोविन सीज़े से जुड़े स्थानों पर रेल सुविधाओं का आधुनिकरण भी किया है हम स्वदेश दर्सन योजना के जरिये पंजाब में आननपूर साहब और अमृत्सर में अमृत्सर साहब समीत सभी प्रमुक्षानों को जोड़कर एक तिर्थ सरकीट भी बना रहे हैं उत्त्राखंड में हेमकुन साहब के लिए रौप्वे बनाने का काम अभी आगे बढ़ रहा है साथ क्यों स्रीगुरु गंज साहिब जी हमारे लिए आत्म कल्यार के प्रसप्रदर्शक के साथ साथ भारत की भीवितता और एकता का जीवन्त स्वरूप भी है इसलिए जब अफगानिस्तान में संकट पैदा होता है हमारे प्रभित्र गुरु गंज साहब के स्वरूपों को लाने का प्रस्ण खड़ा होता है तो भारत सरकार पूरी ताकट लगा देती है हम न केवल गुरु गंज साहब के स्वरूप को पूरे सम्मान के साथ नागरिक्ता संसोधन कानून ने पड़ोसी देशों से आये सीख और अर्पसंग्यक परिवारों को देश की नागरिक्ता मिलने क्या रास्ता साप किया है यह सब इसलिए संभव हुआ है क्योंकि हमारे गुरुओं ने हमें मानवता को सर्वोपरी रखने की सीख दिये है प्रेम और सवहार्थ हमारे संस्कारों का हिस्सा है साथियों हमारे गुरु की वाणी है भय काहू को देत नहीं भय काहू को देत नहीं नहीं भय मानत आन कहन नानक सुनिरे मना ग्यानी ताही बखानी अर्थात ग्यानी वही है जो न किसी को डराए और न किसी से डरे भारत ने कभी किसी देश या समाँच के लिए खत्रा नहीं पएदा किया आज भी हम पूरे विश्व की प्रगती लक्ष का सामने रख करके हम करते हैं भारत विश्व में योग का प्रसार करता है raises तो पुरे विश्व के स्वास्त और शांति की कामना से करता है कल ही मैं गुजरात से लोटा हूं वहाँ विश्व स्वास्त संगधन के पारमपारिक चिकिच्चा के ग्लोबल सेंटर का उद्गाटन हुआ है अब भारत विश्व के कौने कौने तक पारमपारी चिकित्सा का लाब पहुँचाएगा लोगों के स्वास को सुधारने में एहम भूमी का निभाएगा साथियों आज का भारत वेश्विक द्वंदों के बीज भी पुरी स्थिर्ता के साथ शांती के लिए प्रयास करता है काम करता है और भारत अपनी देश की रच्षा सुरच्षा के लिए भी आज उतनी ही द्रड़ता से अटल है हमारे सामने गुरुआ की दी गई हुई महान सिख परंपरा है पुरानी सोच पुरानी रूडियों को किनारे हटा कर गुरुआ ने नई विचार सामने रखे उनके सिशों ने उन्हें अपनाया उन्हें सिखा नई सोच का ये सामाजी का भियान एक भैचारिक इनोवेशन था इसलिए नई सोच, सतत परिश्रम और शत प्रतिशत समर्पन ये आज भी हमारे सिख समाज की पहचान है आज जहादी के अमरित महोत्सों में आज देश का भी यही संगल्प है हमें अपनी पहचान पर गर्व करना है, हमें लोकल पर गर्व करना है, आत्म निर्भर भारत का निर्मार करना है हम एक ऐसा भारत बनगना है जिसका सामर्थ है दुनिया देखे जो दुनिया को नई उन्चाई पर ले जाए देश का विकास देश की तेज प्रगती ये हम सब का कर्तब्य है इसके लिए सब के प्रयास की जरुरत है मुझे पूरा भरोसा है कि गुरुआं के असिरवात से भारत अपने गवरों के सिखर तक पहुँचेगा जब हम आजादी के सौ साल मनाएंगे तो एक नया भारत हमारे सामने होगा गुरुतेक बाहदूर जी कहते थे साधो साधो गोविन के गुनगाओ मानस जन्म अमोल कपायो वर्था काहे गवाओं इसी भावना के साथ हमें अपने जीमन का प्रत्यक्षा देश के लिए लगाना है देश के लिए समर्पित कर देना है हम सभी मिलकर देश को विकास के नई उचाई पर ले जाएंगे इसी विश्वास के साथ आप सभी को एक बार फिर हार दिख शुब कामनाय देता हूँ बहे गुरी जी का खाल्चा फते